बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो चलिए व्यूवर्स, आज हम बिल्कुल शादियों के टेस्ट जैसी kheer घर में ही तैयार करते हैं। वही फ्लेवर वही टेस्ट कैसे आएगा, इंशाल्लाह सारी ही बातें आपसे शेयर होंगी। तो हमने ये मज़ेदार सी बिल्कुल शादियों जैसी दावतों जैसी kheer कैसे तैयार की, चलिए देख लेते हैं। इसके लिए एक बर्तन हम रख देते हैं चूल्हे के ऊपर और इसके अंदर शामिल कर देते हैं तकरीबन डेढ़ से दो लीटर के करीब दूध। और दूध फुल फैट है, यानी कि पहले से बॉयल्ड था और इसके अंदर जितनी भी मलाई वगैरह थी वो हमने साथ ही शामिल कर दी है। इसको हमने बॉयल आ जाने के बाद पका लेना है तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए। और जो इसके ऊपर मलाई वगैरह आएगी ना, इसको भी इसके अंदर शामिल कर देंगे। और जब तक ये पक रहा है एक काम और कर लेंगे। वन बाई फोर्थ कप हमने ले लिए थे चावल, इसको धोने के बाद भिगो दिया है तीस मिनट के लिए। और एक ऐसा सीक्रेट जो आपको बताने जा रही हूँ वो है ब्रेड। ब्रेड के हमने दो पीसेस इसके अंदर शामिल करने हैं, जिससे कि हमारी kheer बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और मज़े की बनेगी, बिल्कुल शादियों जैसा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे मैंने ब्रेड के वो पीसेस लिए हैं जो ब्राउन कलर के होते हैं, ताकि एक अच्छा सा कलर भी आ जाए। ब्रेड की जगह पे आप चाहें तो रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दो से तीन अदद रस भी इसके अंदर पीस के डाल सकते हैं। और हमने इसके अंदर कुछ बादाम और पिस्ता, जिसको हमने तकरीबन बीस मिनट के लिए गर्म पानी में भिगो के रख लिया था, इसके छिलके उतार लिए थे। बादाम और पिस्ता को भी इसके अंदर शामिल करने के बाद पीस लिया है। और ये सारा ही मिक्सचर, यानी कि बादाम, पिस्ता, ब्रेड और चावलों का मिक्सचर, जिसको हमने मिक्सचर में पीस लिया है, इसके अंदर शामिल करके इसको पका लेंगे। वक्तन फ़क्तन हमें इसके अंदर चम्मच भी हिलाना है ताकि चावल नीचे बैठ के जल ना जाएँ। एक टीस्पून इसमें शामिल कर देंगे इलायची पाउडर, जिससे कि बहुत ही अच्छी खुशबू और फ्लेवर आएगा। तो बस व्यूअर्स, अब हमने इसको पकने के लिए छोड़ देना है। पंद्रह से बीस मिनट तक हमें इसको पकाना है। यहाँ पे मैं विस्कर का इस्तेमाल कर रही हूँ। विस्कर का इस्तेमाल करने से क्या होगा कि kheer बहुत ही स्मूथ और मज़े की बनेगी, कोई भी लम्स इसके अंदर नहीं बनेगा। तो बस हमें वक्तन फ़क्तन इसके अंदर से चम्मच या विस्कर को हिलाते जाना है और इसको पकाते जाना है। दो से तीन मिनट तक आपने वेट करना है और चम्मच हिला देना है। अगर आप ज़्यादा देर तक इसको पकने के लिए छोड़ देंगे, चम्मच नहीं हिलाएंगे, तो kheer नीचे से जलने का भी खदशा है। तो यहाँ पे व्यूअर्स तकरीबन दस मिनट गुजर चुके हैं। दस मिनट के बाद kheer की ये कंडीशन है। तो अब हमने इसके अंदर शामिल कर देनी है चीनी। यहाँ पे मैं एक सौ बीस ग्राम चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। जितना फ्लेवर आपको चीनी का पसंद है आप इसके अंदर शामिल कर सकते हैं। इसको भी मिक्स कर लेते हैं। और ये चूँकि दूध गर्म है, हमारी kheer गर्म है, तो ये जल्दी से ही डिज़ोल्व हो जाएगी। अब हमें इसके अंदर शामिल कर देना है खोया। डेढ़ सौ ग्राम हमने खोया ले लिया है। इसके अंदर मैंने थोड़ा सा गर्म दूध डाल के इसको थोड़ा सा मेल्ट कर लिया है ताकि इसके लम्स ना बन पाए। इस खोए को भी हम शामिल कर देते हैं और अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद तकरीबन पाँच मिनट के लिए kheer को और पका लेते हैं। तो यहाँ पे बस विस्कर को हिलाते हुए हमने kheer को पका लिया है। यहाँ पे जब आपको बबल्स नज़र आना शुरू हो जाएं तो फ्लेम को आपने बंद कर देना है और इसको हमने शिफ्ट कर देना है। थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद एक बाउल के अंदर ये देखिए कितना यमी सा, कितना स्मूथ सा इसका टेक्सचर आया है।
और बग़ैर फूड कलर के इसका कलर भी देखिए कितना कमाल का आया है। तो इसको शिफ्ट कर देते हैं बाउल के अंदर। कुछ बादाम और पिस्ता जिसके छिलके उतार के हमने क्रश करके रख लिया था, इसको भी हमने इसके ऊपर स्प्रेड कर देना है। इसकी गार्निशिंग कर देनी है। गार्निशिंग आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसे भी करना चाहते हैं कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने बादाम स्प्रेड कर दिए हैं, थोड़े से पिस्ता भी हम इसके ऊपर रख देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं फ्रिज के अंदर तकरीबन चार से पाँच घंटे के लिए। और उसके बाद मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाऊंगी। तो व्यूअर्स, रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो यहाँ पे व्यूअर्स तकरीबन चार घंटे तक हमने इसको फ्रिज में रखा है और ठंडी ठंडी मज़े मज़े की बिल्कुल शादियों जैसे टेस्ट वाली kheer तैयार हो चुकी है। इसको शिफ्ट कर देते हैं एक छोटे से बाउल में और इसको अब हम टेस्ट करते हैं। टेक्सचर आप इसका चेक कर रहे हैं कितना मज़े का स्मूथ और क्रीमी सा बना है। और फ्लेवर, फ्लेवर की तो बात ही ना पूछिए, बहुत ही वंडरफुल टेस्ट आया है, बहुत ही मज़े की ये kheer लग रही है, लगता ही नहीं है कि इसको हमने घर में रेडी किया है। तो व्यूअर्स, इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी बेहद पसंद आने वाली है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद फीडबैक देना मत भूलिएगा। तो चलिए व्यूअर्स, जल्दी से जाइए, मज़ेदार सी kheer बच्चों के लिए बनाइए, मेहमान आ जाने वाले हैं तो उनके लिए बना लीजिए, फ़ौरन से बन जाएगी। पार्टीज़ के लिए अरेंज कीजिए और ख़ूब मज़े कीजिए। इसके साथ ही इजाज़त चाहती हूँ, फिर हाजिर होंगी इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।